तुम्हें बताना चाहूंगा यह सारे के सारे silences illegal है इसके ओपर 100% चलान है अब मेरे पास तो display है इसलिए मैं दिखा रहा हूँ यह सारे silences right left में जितने भी हैं यह illegal है इसके ओपर 100% चलान हो गई होगा हलो रॉल ब्रेट फैमिली मैं अपनों का कमला नंद सभी भाइयों को राम नाम असलाव आलेकुम वाहिगुरुजी का खाल साथ वाहिगुरुजी की फते जै जवान जै किसान जै भोले नात की चिंता नहीं किसी बात की सो दोस्तों आज की वीडियो है वड़ी शांदार छोड़ियेगा नहीं लास्ट मुमेंट तक वीडियो देखना कमपलसरी हो गया है वह इसलिए कमपलसरी हो गया है कि जो चीज हमारी रॉयल एंट फिल्ड में कमपलसरी है और मोस्ट किसी भी बाइक में कमपलसरी है वह सार करूंगा कि क्या क्या चीज़ें जो आप लगवाएं जिससे चलान की प्रॉब्लम नहीं होगी और आपको कहीं पर अगर कोई रोक लेगा तो 100% आपको बेज़त नहीं होना पड़ेगा अपना लेसेंस नहीं दिखाना पड़ेगा अपना कागज नहीं दिखाने पड़ेंगे रॉयल बॉलेट एक्सेरिज वर्ल्ड करोलबाग न्यू डेली नाई वाला बैंक स्रीट सबसे पहले मैं आपको दिखाने जा रहा हूं जो लीगल है क्या लीगल है उसके अंदर मैं आपको दिखा दूं दोस्तों कि सबसे पहले लीगल है हमारे लेग गार्ड्स यह देखि पूरा खजाना मैंने अपनी रॉयल बुलेट फैमिली के यहां पर लगा रखा है जिनकी कीमत 500 रुपे, 600 रुपे, 900 रुपे, 12 रुपे, 18 रुपे के आसपास है तो यह सारे लेग गार्ड्स बहुत जरूरी है हमारी गाड़ी में लगाने में और यह लेग गार्ड्स ना ह लेग गार्ड है दोस्तों यह थंटर बड़ के लेग गार्ड है यह 8-band है इसकी कीमत भी 700 रुपे के आसपास है यह स्टेलन स्टील के लेग गार्ड है इधर मैट ब्लाक उपर आप देख रहे हैं यह पूरी जो डिस्प्ले है आप जो डिस्प्ले चेक कर रहे हैं अपनी स हमारे पास वेरियंट है देखिए कितना खुब्सूरत वेरियंट है ब्लाक एंड क्रोम अल्मॉनियम बेस मेटल जिस पर जंग कभी नहीं लगेगा इसमें हमारे पास जो वेरियंट है जैसे इसकी यह टेल लेंप है इसमें भी कैप लगी हुई है और इसके जो इंडिकेट सेट रॉयल बुलेट एक्सेसरीज वर्ल पे अवेलेबल हैं जिनकी टोटल कॉस्टिंग अच्छी मेटीरियल में और हैवी में 500 पर 600 पर असपास आती है कहने वाले कुछ भी कहें कि इतना सस्ता मिलता है ठीक है जहां से सस्ता मिलता है आपका दिल जहां मानता है वहां से ल जिस बैक्राउंड से मुझे मिला फेंग जिससे हमारा चैनल ऐसे चड़ गया जिसकी ग्राफिंग बड़ी शांदर हुई वह बैक्राउंड यह मेरे अलॉइविल्स की है और यह अलॉइविल्स हंड्रफरसंट लीगल है इसके अपर कोई भी चलान नहीं है कोई भी आफें पर कोई भी चलान नहीं है यही सारे मॉडल मेरे पीछे जो लगे हैं डबल डिसके हैं और यही से अगर हम घूमते हैं इस तरह तो यह है सिंगल डिसके अलॉइविल्स जिसके अंदर फैट वो आ है और यह सारी डिस्प्लेय अपने रॉयल बिलड फैमिली के लिए है यह ड यहां पर पड़े हैं यह भी अवे लेवल हैं हमारे पास जो लगाने के बाद कोई चलान आपका नहीं होगा तो दोस्तों यह चोथी आइटम और यह वाइब्रेशन रॉड अगर आप अपनी बुलेट की वाइब्रेशन को कम करने के लिए लगाते हैं तो इसके पर कोई च क्वालिटी की हैं यह देखिए यह पहला दूसरा तीसरा यह इस तरीके की वेरिंट है हमारे पास यह वाइब्रेशन रॉड के अपर कोई भी चलान नहीं है यह मैं आपको आइटम दिखा रहा हूं चोथा नंबर इसके बाद आ रहे हैं मोबाइल चार्जिंग जो मोबाइ करते हैं प्यार वो इस वीडियो को करेंगे शेयर क्योंकि यह है एक लीगल वीडियो लीगल एक्सेसरी इसके लिए यह लगे हैं आपके सामने विंचेड अब एक बात आती है हैंडल पे हैंडल में सिर्फ आडी 350 को छोड़के सारे हैंडल उन्होंने इल्लीगल कर दी है हा है मेड़े भावबली हार एक चीज इल्लीगल है जैसे यहां पर यह हैंडल मेरे सामने है यह है आडी 350 तो यह कुछ जैन्वन टाइप में आता है तो इस वजह से इसके ओपर कोई चलान नहीं है क्योंकि इसके बीच में एक रॉड लगी है इसके पर चलान नहीं है अधर व सीट है जैन्वन के पर बनी हुई इसके अंदर हमारी जो बंपी है वड़ी मस्ती हो जाती है स्प्रिंग वाली सीट्स है अराम से आप चला सकते हैं अपनी गाड़ी को जितनी मेरी पीछे सीट्स लगी हुई है जो देख रहे हैं यह सारी लीगल है इनके पर कोई चलान नह ही है तो दोस्तों इसके बाद हम क्या लगाएं और हमारा चलान नहीं यह लो यह है सेंट्रल लॉक सेंट्रल लॉक सिस्टेम हमारी बुलेट के लिए अन्यदर बाइक के लिए इसको लगाने पर कोई भी चलान कोई भी ऑफेंस नहीं है आप यह लगा सकते हैं बड़े इसके बहुत लोगों नहीं है और उसके बाद जो हमारे पास आ गया है ट्रैकर विद अन्टी थैफ दो साल की सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है जिसकी कॉस्चिंग यह बाउट थरी फाइफ है और यह जो आप लगबा रहे थे 200 अरवे का अब यह दोनों वेरिंट हमा दो तो यह है आठवी आईटम जिसके अबर चलान नहीं है side mirrors handle bar के side पे लगालीजिए और ये handle की उपर लगालीजिए black color वेरियंट और क्रोम में हमारे पस available है और यह अगर आप लगा लेंगे handles के side पे जिनको GT mirrors का जाथा है जिनको Harley mirrors का जाथ तो इनको अपर भी कोई चलान लगवाना या इस तरीके की कोई modification करना ये legal है ये carriers illegal नहीं है आप ये carrier अपनी बुल में लगा सकते हैं और long ride पर जा सकते हैं पीछे अपनी girlfriend अपनी wife या कोई आपका दोस्त हो तो एक तरफ उसका समान और दूसरी तरफ उसका समान अपना समान डाल के खुब ride को enjoy कर सकते हैं ये सारी चीज़े legal है boss कोई भी चीज इसमें ऐसी नहीं जो मैंने आपको दिखाई कि illegal हो ये सारी legal है एक एक चीज confirm की गई government से कि क्या legal है हम क्या लगा सकते हैं जिससे हमारी royal infield चलाने वालों को problem ना आये ये सारी चीज़ें लेके मैं हाजिर हूँ आपका अपना कमाल अनंद और फिर कहूंगा चैनल सब्सक्राइब कर दो फटा फट और notification का दबा दो बटन की आने वाली वीडियो में आपको पता चलता रहे कि क्या आ रहा है नया और क्या-क्या चीज़ हमें करनी चाहिए और क्या-क्या नहीं करना चाहिए तो दोस्तो इसके बाद जो आइटम आती है दसवी टेंथ वो है ये सेटल बैक्स जिनको लोग डंबरू भी कहते हैं ये वाटर प्रूफ हैं ये भी आप लगा लें तो कोई भी चलान नहीं होगा इसके बाद अगर हम बैक्स की बात करते हैं तो इस तरीके का बैक्स भी आप सेटल में लगा सकते हैं साइट पे लगा सकते हैं जिसकी किमत जो है वो नियर अबाउट डिली ट्रेफिक पुलिस और जो आला अभीकारी हैं उनसे पूछके कि क्या चीज लीगल है क्या चीज इलीगल है तो आज की वीडियो जो है वो पॉजिटिव है कि ये सारी चीज़ें जो मैं आपको दिखा रहा हूँ बीस आइटम्स ये लीगल है रॉयल एंट फिल्ट चलाने वालों के लिए तो दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे हैं हैं इनके बेर कोई चलान नहीं है जिसकी costing थीन सो चार सो पांसो छे सो और तक की है तो आज आपको 20 प्रोडेक्ट देखने को मिलेंगे जहां पर आपको बता जा रहा है कि लीगल एक्सेसरी कौन-कौन सी है जो बारवी आइटम है वो है हजार सिस्टम जिसके अंदर हम इंडिकेटर्स को खेलते हैं प्ले करते हैं राइब करते हुए राइट लेफ वो नाशते हुए आपको इंडिकेटर्स दिखते हैं यह प्लागेंड प्ले वाला है जिसकी कीमत है रवाउट बारा सो बचास या बारा सो बचास और यह जो है रॉयल बुलेट एक्सेसरीज वोल्ड करल बाग न्यू डेली को दिखाने के बाद मैं एक चीज़ कहना चाहूंगा जिन्होंने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से जल्दी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें जो करना चाहते हैं वो जॉइन बटन दबा दें उसमें बहुत सारे बेनिफिट्स आपको मिलेंगे यह है 16 आइटम जिसके ओपर चलान नहीं है आज आपको टोटल 20 आइटम में दिखाने जा रहा हूँ जिस पर चलान नहीं है सो दोस्तों साइड की डिक्की बहुत जरूरी हो जाती है बुलेट में जो लोग रोज सफर करते हैं आना जाना करता हैं लंबा आना जाना करते हैं उनके लिए साइड डिक्की लीगल है इनके ओपर कोई भी चलान नहीं है इसमें तीन वेरियंट है इस से छोटे वाला और तो ये तीनों variant Royal Bullet Accessories वर्ड पे अवेलेबल हैं और इनकी कीमा जो है बड़ी reasonable रहती है ये देखिए इस तरीके की decay है और अगर हम यहां से खोलते हैं तो इसके अंदर काफी सारा समाना आजाता है इसमें lock भी लगा हुआ है और कोई भी problem आपको इसमें नहीं आएगी ये surety मैं इसले दे रहे हूँ क्योंकि सारी चीज़ना पता करके आपको बताया जा रही है इसी भी तरीके का Bluetooth device लगा के helmet में लगा के चलना ये legal है illegal नहीं है ये भी हमने confirm किया लेकिन अगर आपके helmet के अंदर आपने लगा हुआ है और आप बात कर रहे है तो उसके ओपर चलान नहीं है दोस्तों ये सारी महनत जो आज हो रही है ना सिर्विस लिए हो रही है कि आपको पता चल जाए कि legal accessories क्या है और illegal accessories क्या है ये riding gears आप अगर लगाते हैं और गाड़ी चलाते हैं तो ये तो अब आने वाले time पे अनिवार्य होने जा रहा है compulsory हो जाएगा riding gears पहन के long tour पे जाना या riding gears पहन के heavy bullet या कोई भी sports bike चलाने ये होने जा रहा है बड़ी जल्दी लेकिन ये legal है मेरी back में लगी हुई है tiger lamps इनके ओपर कोई चलान नहीं है मेरे यहाँ पर लगे हुए DRL वाले 75 watts के और 90 watts के कुछ headlights लेकिन 75 watts allowed है 90 watts allowed नहीं है ये भी हमने पता किया दोस्तो सतारवी item जिसके अबर बहुत सारे मेरे पास message है कमेंट्स हैं कि भाईया horns का क्या करें अगर आप इसके साथ एक और horn लगा लेते हैं तो चलान नहीं है क्योंकि double horn allowed है इस तरीके का या इस तरीके का ये मिंडा है ये roots है इसकी किमत मातर 300 रुपे है और ये जो है 550 रुपे का pair है आप ये लगा लेंगे तो कोई भी चलान horn के प्रती आपकी bullet में नहीं होगा इस बात की surety है मैं फिर कहना चाहूंगा कि ये सारी चीजें पूछ के की जा रही है पता करके की जा रही है पूरी आरेंडी की गई है कि क्या क्या चीज अलाओ है क्या क्या चीज अलाओ नहीं है तो ये हॉन्स एलाओड है इसके अलावा कोई भी हॉन आप लगाते हैं तो वह illegal कहलाएंगे इस हॉन्स आर लीगल इन रॉयल एंट फिल्ड और अनधर बाइक्स तो दोस्तों ये है केकड़ा इसको केकड़ा कहा जाता है क्योंकि ये मोबाइल चार्जर प्लस मोबाइल होल्डर है बहुत रिजेंबल प्राइस पे मैंने आपको बता दिया चोटा सा लेकिन उसके बाद ये बहुत बड़िया मैटल के अंदर ये हमारा मोबाइल होल्डर प्लस चार्जिंग है और ये वाटर प्रूफ हमारा चार्जर है इसकी किमत जो है 600 रुबे के आसपास है और ये जो मोबाइल होल्डर है ये टॉप कहीं जाना है मैप देखना है तो आप इन चीजों को यूज कर सकते हैं हाँ जी ये है बुलेट और ये करती है अपनी बुलेट को बुलेट प्रूफ ये है इंजन प्लेट दोस्तों जिससे हमारा जो नीचे का चेंबर है हम जब स्पीड ब्रेकर पर चड़ जाते हैं या प प्लेट बड़ी हैवी मिलेगी आपको रॉल बुलेट एक्सेसरीज वर्ड करोलबाग के लिए अगर पीछे हमारी बीवी बैठी है बच्चा बैठा है वहन बैठी है या हमारी बैठी है मम्मी तो बैकरस की इतनी सारी रेंज है हमारे पास लेकिन यह मैं बता दूं यह सार की डिस्प्लेइं तो मैं बताना चाहूंगा यह सारे के सारे सालेंस इल्लीगल है इसके ओपर 100% चलान है अब मेरी पास तो डिस्प्लेइं है इसलिए मैं दिखा रहा हूं यह सारे सालेंस राइट लेफ्ट में जितने भी हैं यह इल्लीगल है इसके ओपर 100% चलान होगा ही यह illegal silences हैं आज हम जो बात कर रहे हैं वो legal चीजों की कर रहे हैं तो उसमें यह display भी आपको देखनी बहुत जरूरी थी यह सारी illegal की है So दोस्तो आपने देखा कि आज की वीडियो में आपको पता चल गया होगा कि legal accessories क्या है So दोस्तो यह video share जरूर करने हैं कि लोगों को यह जागरू करना है कि भाई legal accessories क्या है जो रॉलेंट फिल में लगती है सब चीज़े मैंने आपको दिखा दी नाना करते हो अभी 20 accessories हैं जो हमारी रॉलेंट फिल में लगी हो तो कोई भी problem नहीं आएगी तो आज की वीडियो के लिए फिर जल्दी मुलागाद होगी अपने उड़े परिवार के साथ YouTube के परिवार के साथ तब तक के लिए मुझे दीजिए इजासत मैं अपनों का कमाल आनन वंदे मातरम जाहिन सलाम